क्या आपकी डाइट सही है? क्या आप अपनी किसी बीमारी को दूर करने के लिए डाइट के परहेज फॉलो करते हैं? क्या आपको दवाओं का उतना फायदा होता है जितना होना चाहिए? अगर नहीं तो क्यों? कहीं डाइट को इग्नोर तो नहीं कर रहे हैं आप? क्या आपका वजन ज्यादा, पाचन कमजोर है और बीमारियां आपका साथ नहीं छोड़ती हैं? अगर ऐसा है तो ये एपिसोड आपके लिए है और आपको डाइट के इंपॉर्टेंस के बारे में जानना जरूरी है।
हेलो, हाय, नमस्कार। मैं शिल्पा आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ हम सबके चहीते प्रोग्राम में, जिसका नाम है जीवा हेल्थ शो। आज हम बात करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ डाइट के बारे में। Ayurveda में कहा जाता है कि अगर आपने खान पान का परहेज फॉलो कर लिया तो आपने बीमारी से आधी जंग जीत ली। ये बात कहाँ तक सही है? क्या डाइट इतना ज़रूरी है हेल्दी लाइफ के लिए? इसी टॉपिक पर बात करने के लिए आज हमारे बीच मौजूद हैं एक ऐसे जाने माने डॉक्टर जो भारत ही नहीं पूरी दुनिया में Ayurveda की अहमियत, उसका रेलेवेंस और उसकी साइंटिफिक ट्रीटमेंट का प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आपका अभियान है कि ऑथेंटिक Ayurveda, सही और साइंटिफिक Ayurveda पहुंचे घर घर, जिससे नेचुरल हेल्थ हो घर घर में। जी हाँ, वो हस्ती हैं डॉक्टर चौहान। नमस्कार डॉक्टर साहब, welcome to Jiva health show.
नमस्कार जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो व्यूअर्स, डॉक्टर चौहान हमारे बीच मौजूद हैं और आज हम डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंस ऑफ करेक्ट डाइट के बारे में। अगर आप या परिवार में से कोई भी बीमार है, पीड़ित है और आप एक सही और जेन्युइन डाइट प्रोसेस के बारे में जानना चाहते हैं तो सेहत का नंबर आपकी स्क्रीन पर है।
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.
Doctor साहब, अ, सबसे पहले पूछना चाहूँगी कि डाइट का Ayurveda में क्या महत्व है और इसका ट्रीटमेंट में क्या रोल है?
देखिए, Ayurveda के अंदर जो है रोगों का जो मूल कारण है, हम बार-बार आपको बताते हैं, वो है मिथ्या आहार और मिथ्या विहार। थोड़ा मतलब समझा देता हूँ, यानी कि गलत डाइट और गलत lifestyle. अगर जो है आप बीमार हैं तो भी उसमें जो है अगर आपकी डाइट गलत होगी तो आपकी चिकित्सा जो है ठीक से नहीं होगी। इसलिए जो है डाइट का बहुत महत्व है चिकित्सा में। और एक पुरानी कहावत है, आपने सुनी होगी, food is medicine. बिल्कुल सही है, क्योंकि उचित मात्रा में खाया गया भोजन मेडिसिन का काम करता है। क्या करता है वो? आपकी जो अग्नि है जो भोजन को पचाती है उस पर ज़्यादा प्रेशर नहीं डालेगा, तो अग्नि आपकी स्वस्थ रहेगी।
अग्नि स्वस्थ रहेगी तो उत्तम क्वालिटी के धातु बनेंगे आपके शरीर के अंदर। धातु यानी कि जो टिश्यूज़ हैं हमारी, मसल्स हैं, हड्डियां हैं, खून है, ये अच्छी क्वालिटी के बनेंगे। और ये अच्छी क्वालिटी के होंगे तो इनका जो सार है, जिसको हम Ayurveda में कहते हैं ओजस, आम भाषा में उसको आजकल बहुत पॉपुलर शब्द है इम्यूनिटी, तो आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी। इम्यूनिटी भी तो भोजन से ही आती है ना। विशेष रूप से जैसे आपने चिकित्सा की बात की है यहाँ पर कि चिकित्सा से क्या संबंध है इसका, तो हमारे यहाँ कहते हैं अपथ्यम किम औषधि, यानी कि जो बीमार व्यक्ति है अगर वो डाइट फॉलो नहीं कर रहा है तो दवाई क्यों खा रहा है?
जी। हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि जो मेडिसिन आपके दोषों को बैलेंस करने के लिए दी गई है, उन्हीं दोषों को आप गलत डाइट लेकर के अगर बढ़ाते रहेंगे तो फिर काम नहीं होगा आपका, बिल्कुल वो अधूरा काम रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो Ayurveda में निदान परिवर्जन इसको कहा गया है, और निदान परिवर्जन भी एक प्रकार की चिकित्सा है, यानी कि डाइट भी आपकी एक तरह की मेडिसिन है।
हम्म हम्म हम्म।
और सबसे बड़े बड़ा जो निदान है हमारा जो वो डाइट ही है। तो जीवा में हर पेशेंट को पर्सनलाइज्ड डाइट चार्ट दी जाती है, और जैसा कि आपके स्क्रीन पर यहाँ देख सकते हैं आप, एक ये डाइट चार्ट हमने दिखाया है अपना कि क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, जो नहीं खाना है उसको क्रॉस कर देते हैं, क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनको कभी-कभी खा सकते हैं, सब बहुत अच्छे तरह डिटेल में हम आपको समझाते हैं। ऐसा नहीं कि हम आपको भूखा मारने की कोशिश कर रहे हैं, <laughs> हमारा कोशिश ये रहती है कि आप लोगों का हित हो। और अंत में मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये जो डाइट है ये बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, तो अपनी डाइट के साथ बिल्कुल कोई खिलवाड़ नहीं करें, और नहीं तो आपको जो है बहुत इसके ख़तरनाक नतीजा उसका फिर आपको भुगतना पड़ेगा।
जी डॉक्टर साहब, तो इसी के साथ मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आपने कहा कि डाइट को बहुत अच्छे से फॉलो करना चाहिए, तो ऐसी कौन सी बीमारियां हैं जिसमें स्ट्रिक्ट डाइट को फॉलो करना चाहिए और कब तक करना चाहिए?
जी। ये भी अच्छा प्रश्न आपने किया है। ऐसे तो हर रोग में ही डाइट को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि अभी हमने बहुत विस्तार से समझा ही दिया है।
जी।
डाइट का पालन जो करना है, विशेष रूप से जो आपने कहा है कि जो गंभीर रोग हैं, जो बहुत सीरियस डिजीज़ है, जैसे कैंसर है, किडनी का प्रॉब्लम है, हार्ट की प्रॉब्लम है, कई लोगों को अल्सरेटिव कोलाइटिस है, या जितने भी जो सो कॉल्ड इनक्योरेबल डिजीज़ हैं, उनमें तो डाइट चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। जब तक आपकी मेडिसिन है तब तक ज़रूर करना है, और उसमें भी हमारे डॉक्टर्स जो हैं आपकी कंडीशन को समय-समय पर चेक करते रहते हैं। हमारे यहाँ पूरा एक रिलीफ ट्रैकर बनाया जाता है पेशेंट का, हर महीने उसका रिलीफ ट्रैक करते हैं, उसको देखते हैं और उसके अनुसार थोड़ा-थोड़ा बदलाव करते हैं।
जी।
लेकिन याद रहे कि आपके लिए ये डाइट चार्ट बनी है, आपका रोग है, आपका ही शरीर है, थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी भी बनती है।
जी डॉक्टर साहब, thank you for that wonderful advice. तो दोस्तों, डाइट के नाम पर मार्केटिंग करके तरह तरह के डाइट प्लान्स मार्केट में बेचे जा रहे हैं, जबकि सही और रियल डाइट प्रोसेस लोगों से दूर है। जानिए सही और नेचुरल डाइट प्रोसेस को, जुड़िए Jiva Ayurveda से, क्योंकि पर्सनलाइज्ड Ayurveda का मतलब है Jiva Ayurveda और वही है असली Ayurveda. हमसे जुड़ने के लिए कॉल कीजिए ऑन our सेहत का number flashing on your screen right now.
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.
जैसा कि आपने बताया कि डाइट को बहुत अच्छे से फॉलो करना चाहिए, डाइट रूटीन को थोड़ा स्ट्रिक्ट रखना चाहिए रोगों के उपचार के लिए।
जी।
वैसे मैं आपसे और बहुत सारे सवाल पूछना चाह रही हूँ, लेकिन फ़िलहाल एक वीडियो कॉलर है जो पहले अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ शेयर करना चाह रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल उनकी बात सुनते हैं।
जी।
मैं शशि भूषण सेमवाल बोल रहा हूँ, उत्तराखंड जनपद रुद्रप्रयाग से। सात आठ महीने पहले जीवा पर मैंने उनका डॉक्टर प्रताप चौहान जी का प्रोग्राम देखा, तो उनकी बातों से मुझे लगा कि यहाँ कुछ न कुछ आदमी को ठीक करने की कुछ प्रक्रिया है। इससे पहले कुडोज से या या वैदिक Ayurveda से जगह जगह से मैंने दवाइयाँ ली, लेकिन कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। उसके बाद जब जीवा से मैंने ये संपर्क किया तो जीवा वालों ने तुरंत जो है रिस्पांस दिया, मेरी मेरी पूरी डिटेल मालूम करी, मेरी एज मालूम करी, मेरे शुगर लेवल मालूम किया, कितने समय से मुझे शुगर है और साथ ही साथ मैं क्या काम करता हूँ और मेरी एज क्या है, ये सारी डिटेल पूछ करके उन्होंने जो है कस्टमाइज दवाई बना करके मेरे को भेजी, जिसका मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ा। और पहले जो है ये, ये एक सौ, दो सौ पैंतीस से दो सौ पचास तक रहता था और आज जो है एक सौ बत्तीस से लेकर एक सौ पचास के बीच मेरा शुगर लेवल रह, रह रहा है। मैं जीवा का प्रोग्राम आ, हमेशा देखता हूँ, तो इससे उनकी बात से जो है मुझे कुछ प्रभाव पड़ा मेरे मस्तिष्क में, और दवाई का भी मेरे पर अच्छा प्रभाव पड़ा, क्योंकि ये प्योर आयुर्वेदिक है तो इससे जो है कोई नुकसान भी नहीं है। इसलिए मैं Jiva Ayurveda को धन्यवाद करता हूँ तथा डॉक्टर प्रताप चौहान जी का भी अनुग्रह अनुग्रह करता हूँ, उनकी, उनका जो है उनसे जो है प्रभावित हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपने जो है बहुत अच्छी तरह से समझाया कि हम क्या करते हैं। आपने बताया कि जब हम अपनी यहाँ बातें करते हैं शिल्पा जी के साथ तो उसमें हम आपको समझाते हैं और सरल भाषा में समझाते हैं, जिसको सुनकर आप प्रभावित हुए और प्रभावित हुए तो आपने हमारे यहाँ कॉल किया और वहाँ जब कॉल किया तो आपने बहुत विस्तार से समझा दिया कि किस प्रकार से हमारे डॉक्टर्स जो हैं कंसल्टेशन करते हैं। उसके बाद जो है फिर आपने बड़ा अच्छा शब्द प्रयोग किया कि कस्टमाइज्ड दवाई, पर्सनलाइज्ड दवाई, इसी के लिए हम बहुत कोशिश कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है कि लोगों को समझाइए कि ये जो कस्टमाइज्ड जो दवाई होती है, जो पर्सनलाइज्ड दवाई होती है, इसका बेनिफिट क्या होता है। जैसा कि आपको बेनिफिट मिला, आपकी शुगर जो है ढाई सौ से और बिल्कुल नॉर्मल रेंज में आ गई है। और हम जैसा अपने शो में बार-बार कहते हैं कि पर्सनलाइज्ड Ayurveda ही है सही Ayurveda, यानी कि आपकी जो पर्सनल प्रॉब्लम है उसको समझ करके एक आयुर्वेदिक डायग्नोसिस बना करके जो डॉक्टर जब आपके लिए पर्सनलाइज्ड दवाई बना करके भेजता है और पर्सनलाइज्ड आपको डाइट चार्ट बना के भेजता है, एक्सरसाइज प्लान बना के भेजता है और Ayurveda की उत्तम से उत्तम जो औषधियाँ हैं वो आपके घर तक हम पहुंचाते हैं। यही हमारा अभियान है कि घर घर में पहुंचे असली और नेचुरल Ayurveda.
वाह डॉक्टर साहब, and hats off to you. ये जो आप प्रयास कर रहे हैं घर घर में Ayurveda को पहुंचाने का, बहुत सक्सेसफुल हो गया है और लाखों लोगों ने Jiva Ayurveda से उपचार पाया है।
जी, बहुत सक्सेस हो रहा है। जी।
और आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर ऐसी ही कोई केस स्टडी आप हमारे साथ शेयर कर सके प्लीज।
जी बिल्कुल, देखिए केस स्टडी आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। इस एपिसोड में हम देखिए डाइट के बारे में बात कर रहे हैं और आपको समझा रहे हैं कि रोगों का इलाज जो है उसमें डाइट भी उतनी ही महत्वपूर्ण है जितनी की दवाइयाँ। कई बार पेशेंट्स जो है थोड़ा सा चीटिंग करते हैं, आपने भी कई बार देखा होगा कि कुछ लोग जो होते हैं वो चीटिंग कर लेते हैं थोड़ी सी और मेडिसिन्स लेते हैं तो परहेज़ नहीं करते, तो उन्हें आराम नहीं मिलता, तो फिर डॉक्टर को ब्लेम करते हैं।
हम्म। हम्म।
उसके बाद बहुत बार देखा है हमने, दवाइयाँ ले रहे हैं लोग, परहेज नहीं कर रहे, लेकिन आके बोलेंगे सर आपकी दवाई बेकार है। <laughs> तो Ayurveda को जो है ब्लेम नहीं करना है, डॉक्टर को ब्लेम नहीं करना, पहले आप अपने आप को देखिए कि आप कितना कर रहे हैं। जनरली हमें अंदाज़ा हो जाता है जब पेशेंट जब हमारे पास फॉलोअप के लिए आता है तो हमें अंदाज़ा हो जाता है कि कौन पेशेंट डाइट फॉलो कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है। ये मत समझिए कि आप कहीं चीटिंग कर रहे हैं तो हमें पता नहीं चलेगा, सब डॉक्टर हमारे समझ जाते हैं। केस स्टडी की आपने बात की है तो एक केस स्टडी आपके साथ यहाँ मैं शेयर कर रहा हूँ।
जी।
और ये जीवा जो हमारी एमआरसी जिसको हम कहते हैं मेडिकल रिसर्च सेंटर जो जीवा का है, वहाँ पर ये पेशेंट ने वीडियो कंसल्टेशन की। ये रोगी जो है एक साल से हाइपर एसिडिटी से पीड़ित था पेट में जलन, छाती में भी जकड़ाहट होना, गैस बनना, पेट इसका साफ नहीं होता था बिल्कुल भी, भूख बहुत कम लगती थी और नींद भी अच्छी नहीं आती थी इस पेशेंट को।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो हमने जब इसको डायग्नोज किया पूरा, तो हमारे यहाँ डायग्नोसिस बनाया अम्लपित्त। साधारण रोग है, कोई बहुत मुश्किल रोग नहीं है, अक्सर चार पाँच महीने में ठीक हो जाता है। जीवा की मेडिसिन्स तो बहुत अच्छी होती ही हैं, लेकिन चार महीने तक ये रोगी जो है ये दवाई खाता रहा तो इसको कोई विशेष लाभ नहीं हुआ। देखिए यहाँ हमें पता चल जाता है कि छोटा सा रोग है, बड़ा मुश्किल रोग नहीं है, चार पाँच महीने में ठीक हो जाता है। चार महीने ये दवाई खाता रहा, लेकिन कहता जी कोई आराम नहीं आ रहा। तो फिर हमारे डॉक्टर्स ने थोड़ा इन्वेस्टिगेट किया, पता चला कि जो रोगी है उसने चाय नहीं छोड़ी और थोड़ा कभी-कभी अचार और मिर्च भी वो खा रहा था।
ओ
तो इसलिए डाइट का बहुत महत्व है। तो डॉक्टर ने फिर थोड़ा डांट करके बोला उसको, कभी-कभार हमारे डॉक्टर को थोड़ा गुस्सा भी करना पड़ता है, स्ट्रिक्टली बोला, समझाया तो उसकी समझ में आया। फिर उसने परहेज़ पूरा किया। आप देखिए पाँचवें महीने में उसको आराम मिल गया और छठे महीने में रोग पूरी तरह से उसका पूरा ठीक हो गया।
वाह।
इसलिए डाइट का बहुत इंपॉर्टेंस है। आप सभी से मैं बार-बार ये एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि जो भी आपको डाइट चार्ट दिया जाता है उसको बिल्कुल रिलीजियसली आपको फॉलो करना है, चीटिंग बिल्कुल नहीं करनी है, नहीं तो आपका ही नुकसान होगा, पैसे भी खर्च होंगे आपके और रोग भी ठीक नहीं होगा।
जी डॉक्टर साहब, thank you for that explanation. एक व्यूअर है जो अपनी प्रॉब्लम हमारे साथ शेयर करना चाह रहे हैं।
जी सुनते हैं इसकी प्रॉब्लम।
जी।
हेलो डॉक्टर चौहान, मैं यूपी के हमीरपुर ज़िले के राठ कस्बे से यादविंद्र सिंह राजावत बोल रहा हूँ। मेरी उम्र पचास वर्ष है। मेरे को शुगर की प्रॉब्लम है। ये कभी उसकी वजह से कभी कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है। कोई अच्छी दवा हो तो उपलब्ध कराएँ।
जी बहुत बहुत धन्यवाद आपने कॉल किया। सबसे अच्छी बात तो शिल्पा जी ये है कि हमारे शो के माध्यम से हम छोटे-छोटे कस्बों में, छोटे-छोटे गांव में, और अगर आप जानते हैं भारत में हम सभी जानते हैं कि जो हमारी मेडिकल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो शहरों में तो बहुत अच्छा है, गांव-गांव में जब हम जाते हैं तो वहाँ पर बहुत अच्छी मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं हैं। तो हमें बड़ी खुशी है कि ऐसे छोटे-छोटे जगह से भी हमारे जो पेशेंट्स हमारे पास आते हैं और हम उनके घर दवाई भेज देते हैं। कितना बढ़िया सिस्टम है।
जी। वाह।
जो क्वालिटी ऑफ मेडिसिन एक शहर के व्यक्ति को उपलब्ध हो रही है, वही क्वालिटी ऑफ मेडिसिन, वही क्वालिटी ऑफ कंसल्टेशन एक छोटे से गांव में भी हम उपलब्ध करा रहे हैं। सेम, कोई उसमें भेदभाव नहीं है बिल्कुल भी। तो बहुत अच्छी खुशी की बात है। आपने प्रश्न पूछा है कॉन्स्टिपेशन का और आपने कहा कि डायबिटीज़ आपको है, तो एक तो भोजन में कोशिश करिए आप कि जो भी खाएं गरम-गरम खाना हो, थोड़ा सूप टाइप का हो, फाइबर युक्त भोजन बहुत अच्छा रहता है। हरी सब्जियां हैं, फ्रूट्स हैं, दलिया है, ओट्स का दलिया है, ये सब चीज़ें आप सेवन कर सकते हैं। और अगर आपको किसी तरह की कोई वैसी प्रॉब्लम नहीं है, शरीर आपका नॉर्मल है, थोड़ा सा घी डाल करके खाइए, देसी घी, हमारे यहाँ जीवा में एक ए टू घी भी मिलता है, बहुत बढ़िया क्वालिटी का, उसको भी आप मंगा सकते हैं।
वाओ।
और साथ में केवल सबसे पहले त्रिफला चूर्ण से शुरू करिए। माइल्ड लेक्सेटिव आपको सबसे पहले लेना है। और मैं तो कहूँगा अगर आप डायबिटीज़ का इलाज नहीं कर रहे हैं अभी आयुर्वेदिक, तो डायबिटीज़ का इलाज भी Ayurveda से ही आप शुरू कर दीजिए, बहुत फ़ायदा होगा। विशेष रूप से आपके शरीर में जो शक्ति बनी रहेगी, धातु कमज़ोर नहीं होंगे, और जो डायबिटीज़ के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, अंत में जाकर के कई चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, उनसे कम से कम आप बचे रहेंगे।
जी डॉक्टर साहब, thank you for that wonderful advice and I am sure कि ये जो सवाल इन्होंने पूछा है ये बहुत और सारे लोगों के मन में भी रहा होगा, तो उनको भी बहुत अच्छा सोल्यूशन मिल गया।
जी बिल्कुल। जी।
तो दोस्तों, अगर आप भी कोई सोल्यूशन पाना चाहते हैं, आप भी हमें वीडियो कॉल कर सकते हैं सेहत के नंबर पे, अपने नज़दीकी जीवा क्लिनिक्स में जा सकते हैं, सेहत के नंबर पे जीवा के एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं और पा सकते हैं अपनी किसी भी बीमारी का उपाय, including a diet chart also. हाँ, लेकिन उसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। नोट कर लीजिए हमारा सेहत का नंबर जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है।
सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four.
Doctor साहब, पूछना चाहूँगी कि एक HealthyDiet फॉलो करने के लिए आम इंसान को क्या करना चाहिए, कैसे होनी चाहिए उनकी डाइट?
देखिए, सबसे पहली चीज़ जो है हम बार बार बताते हैं कि आपको अपनी प्रकृति समझनी है। अगर आपको अपनी प्रकृति नहीं मालूम है तो आप जैसे हमारा जीवा की वेबसाइट है, वहाँ जा कर के एक टेस्ट है, वीपी के टेस्ट बोलते हैं उसको, वो कर सकते हैं, क्योंकि प्रकृति आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
अगर आप पित्त प्रकृति के हैं तो उसमें अग्नि तेज़ होती है, कफ वालों की अग्नि मंद होती है, नेचुरली है। दूसरा जो है, रोग के अनुसार आपको डाइट आपकी होनी चाहिए। अगर आप बीमार हैं, कोई आपको ऑलरेडी कोई डिजीज़ है, तो उसके अनुसार होनी चाहिए। माइंड को रिलैक्स करने वाली डाइट होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। आजकल माइंड का बड़ा चक्कर है, बहुत सारे लोग जो हैं वो टेंशन, स्ट्रेस, डिप्रेशन बहुत चल रहा है, एंग्जाइटी। तो जिसका मतलब क्या है कि सात्विक डाइट आपकी होनी चाहिए, फ्रेश, नेचुरल, ऑर्गेनिक, अगर हो सके वेजिटेरियन डाइट आपकी होनी चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, थैंक यू फॉर दैट. और आगे बढ़ते हुए आपसे पूछना चाहूँगी, आजकल मैं देखती हूँ बहुत सारे लोग जो है आ, सोशल मीडिया पे अपने पोस्ट डालते हैं ब्रेकफास्ट के, तो खाना तो उनका कम होता है लेकिन साथ में कटोरी भर के टैबलेट्स होते हैं, डाइटरी सप्लीमेंट्स।
जी। <laughs> राइट राइट।
तो आपके हिसाब से ये जो डाइटरी सप्लीमेंट्स है, इनका हमारी हेल्थ में कितना रोल है?
देखिए, बहुत रोल है Ayurveda में। तो हम कोशिश करते हैं कि जो भी न्यूट्रिशन मिले डाइट डाइट से ही मिले आपको। सीजनल फ्रूट्स खाइए, नट्स खाइए, वो गोली खाने की क्या ज़रूरत है आपको। ड्राई फ्रूट्स खाइए, दूध पी लीजिए, अच्छी क्वालिटी का दूध, उसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। घी तो आज पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हो चुका है, आज भारत से ज़्यादा तो विदेशी लोग घी खा रहे हैं। और यदि आपको सप्लीमेंट्स कुछ लेने भी हैं तो नेचुरल होने चाहिए, सिंथेटिक सप्लीमेंट्स आपको नहीं चाहिए। भाई आंवले का जूस है, जीवा में भी मिलता है, आंवला जूस है, एलोवेरा जूस है, वीट ग्रास जूस भी हमारे यहाँ मिलता है। इसमें सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है वीट ग्रास के अंदर। जीवा का ओजस कैप्सूल है, जीवा की अश्वगंधा टैबलेट है, जीवा का च्यवनप्राश शुगर फ्री भी आ गया है, जो लोग थोड़ा चीनी खाने से खतराते हैं, थोड़ा उनको डर लगता है। और महिलाओं के लिए जो है शतावरी टैबलेट और सबसे बढ़िया नारी सखी कैप्सूल। तो ये नेचुरल चीज़ें उपलब्ध हैं, तो क्यों आपको जो है सिंथेटिक चीज़ें लेनी है, कोई ज़रूरत नहीं है।
जी डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच. इसी के साथ एपिसोड का वक्त समाप्त हो चला है। जीवा हेल्थ शो में चार चांद लगाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो दोस्तों, आपने देखा कि डॉक्टर चौहान ने आज आपको इतनी ज़्यादा वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन दी। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इन जानकारियों का फ़ायदा ज़रूर उठाएंगे और एक हेल्दी lifestyle जिएंगे। अगर आपकी कोई हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम है या आपके फैमिली में किसी के लिए आप आयुर्वेदिक उपचार पाना चाहते हैं तो Jiva Ayurveda के डॉक्टर से हेल्प ले सकते हैं। आप Jiva Ayurveda के नज़दीकी हेल्थ क्लिनिक्स में जा सकते हैं या फिर आप जीवा सेहत के नंबर पे कांटेक्ट करके वीडियो कॉल या वॉइस कॉल द्वारा पर्सनलाइज्ड इलाज लेकर अपनी समस्या को जड़ से दूर करने का मौका पा सकते हैं, क्योंकि पर्सनलाइज्ड Ayurveda ही है सही Ayurveda। नोट कीजिए सेहत का नंबर और हमारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स।
किसी भी स्वास्थ्य संबंधी समस्या के बारे में या जीवा प्रोडक्ट के बारे में अधिक जानकारी के लिए आप Jiva Ayurveda में संपर्क कर सकते हैं। Jiva Ayurveda की टीम आपकी मदद करने के लिए तत्पर है। आपकी सेहत का नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four. आपकी सेहत की ईमेल आईडी है info at jiva dot com. आप जीवा हेल्थ शो के किसी भी एपिसोड को देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पर Jiva Ayurveda चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो दोस्तों, उम्मीद है आज के एपिसोड में आपको काफ़ी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिली होगी। और जैसा कि डॉक्टर साहब ने आपको बताया कि आपका जो स्टमक है वो कोई गार्बेज बिन नहीं है, इसलिए कुछ भी खाने से पहले सोचिए कि उसका नेगेटिव इफेक्ट कैसे आपकी हेल्थ पर होगा, क्योंकि लाइफ में जो असली वेल्थ है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्थ है। तो अपनी हेल्थ का ख्याल रखें। टेक केयर, गुड बाय, नमस्कार।
Jivagram has been built using traditional Indian architectural practices to house you, the life force. Beyond just massages and panchakarma, Jivagram goes one step further to understand you. Here, every therapy is meticulously designed to undo the root cause of your ailment, restoring health and happiness. A holistic experience supported by yoga, meditation, Rag Chikitsa, Ayurvedic cooking classes will leave you rejuvenated and complete. A healing experience awaits you at Jivagram.